एवरीवन, सो इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं अपने जो 7 लेयर थे OSI model के, ठीक है, उसके ऊपर यार डिटेल में डिस्कशन करने वाले हैं। एंड पिछली वीडियो के अंदर हमने 7 लेयर देख लिए थे, ओके, तो आज हम सब देखने वाले हैं और डिटेलिंग के अंदर। एंड इसके बाद आपको अच्छी क्लैरिटी हो जाने वाली है, ठीक है। जो OSI model था उसकी 7 लेयर के ऊपर जो सेवन्थ नंबर का लेयर है which is application Layer. तो आज की वीडियो में अपन application Layer ढंग से पढ़ेंगे, ओके। क्या काम है application Layer का, किस तरीके से अपन इसको विजुलाइज करने वाले हैं, वो सब समझते हैं, ओके। तो चलते हैं, शुरू करते हैं वीडियो को। तो सबसे पहले मैं बात करूं OSI model क्या है, तो OSI stands क्या करता है, एक बार सब अपने मन में बोलेंगे क्योंकि सभी ने प्रीवियस वीडियो देख रखा है, नहीं देखा है तो देख के आओ। O stand for open, S stand for system and interconnection, ठीक है, ओपन सिस्टम इंटरकनेक्शन। OSI क्या है, ओपन सिस्टम इंटरकनेक्शन। एंड इसकी जो 7 लेयर है, 7 लेयर कौन कौन सी है, पहली application Layer, दूसरी presentation Layer, तीसरी सेशन लेयर, ठीक है, चौथी ट्रांसपोर्ट लेयर, पांचवी नेटवर्क लेयर, छठवीं डेटा लिंक लेयर एंड सातवीं फिजिकल लेयर, ठीक है। अपन ये सेवन्थ होती है, सिक्स्थ होती है, ये होती है भैया फिफ्थ, ये होती है 4 3 2 1। अपन चाहे तो फिजिकल लेयर से पढ़ना शुरू करेंगे, बट नहीं, कॉन्सेप्ट सीखेंगे अपन उल्टे से। क्यों सीखेंगे उल्टे से, अभी समझ में आएगा, ठीक है। अपन हमेशा स्टार्ट कैसे करते हैं भाई, यूनिक तरीके से करते हैं, ऐसी चीज़ समझेंगे कि जो कभी भूल ही नहीं जाएगी, ठीक है। मेरे ख्याल से ये आप लोगों ने पहले भी पढ़ रखा होगा, अगर पढ़ रखा है याद नहीं है इसका मतलब है कि आप भूल चुके हो, आपने रट्टा तोता वाली मेथड से पढ़ रखा है। अपन इनको सब अच्छे से पढ़ेंगे, एक्सप्लेन करके समझेंगे एंड कभी भी भूलेंगे नहीं, ठीक है। तो मैंने बता दिया, एक होगा भैया server, दूसरा होगा receiver, एक होगा sender, दूसरा होगा क्या, receiver. server या होस्ट कह लो या sender या receiver कह लो। तो भाई sender क्या करता है, sender क्या होता है कि जहाँ से डेटा सेंड हो रहा हो तो डेटा की सेंडिंग इस तरीके से होगी, ठीक है। एंड फिजिकल लेयर से physical layer, direct physical layer मतलब प्रोटोकॉल की हेल्प से ये दोनों आपस में क्या इंटरेक्ट कर सकते हैं सभी के सभी, ठीक है। application Layer जो sender का है वो receiver से क्या कर सकता है, इंटरेक्ट कर सकता है with the help of application protocol. Presentation protocol की हेल्प से presentation Layer आपस में इंटरेक्ट कर सकती है एंड सेम फॉर अदर्स, ठीक है। सभी प्रोटोकॉल्स की हेल्प से कर सकते हैं। प्रोटोकॉल्स क्या होता है, सेट ऑफ रूल होता है, प्रीवियस वीडियो के अंदर अपन ने देख लिया। अब भाई ये होता है sender, ये होता है receiver. तो sender इस डाउनफॉल जा रहा है ना, देखो नीचे की तरफ जा रहा है, तो अपन यहीं से शुरू करेंगे, ठीक है। अपन यहाँ से शुरू नहीं करेंगे, यहाँ से करोगे फंसोगे, अभी समझेंगे, फंसने का तो नहीं है बट दिमाग में नहीं बैठेगा वो चीज़, ठीक है। और receiver इस तरीके से ऊपर लेगा, ठीक है, इस तरीके से डेटा रिसीव करेगा जिसका जो डायरेक्शन जो है एकदम अपोजिट डायरेक्शन के रिसीव होने के लिए। ओके, तो काम ये है, अपन sender से पढ़ रहे हैं, बात वही है, receiver का भी काम वही है, तो अपन पढ़ेंगे सिर्फ साथ ही, है ना, या तो ये पढ़ लें या तो ये पढ़ लें। अपन कैसे पढ़ रहे हैं भैया, इस तरीके से पढ़ रहे हैं, sender की हेल्प से पढ़ रहे हैं। क्यों पढ़ रहे हैं, आसान होगा समझना, आसान होगा, ठीक है। sender क्या करेगा, डेटा को सेंड करेगा या फिर सर्व करेगा, ठीक है। डेटा किस फॉर्म में हो सकता है, किसी भी फॉर्म में हो सकता है, इमेजेस, टेक्स्ट, वीडियो, ऑडियो, है ना, कुछ भी फॉर्म में हो सकता है डेटा। तो डेटा को सेंड करना sender का काम है, सेंड करना या सर्व करना, किसको, receiver को। तो भैया अपन पढ़ रहे हैं application Layer से। अब देखो application Layer शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, ये शुरू की जो चार लेयर हैं, शुरू की चार लेयर कौन सी, application, presentation, session and transport layer, ठीक है। ये जो चार लेयर हैं, ये कौन सी लेयर होती हैं, ये लेयर, लेयर जो होती है रिस्पॉन्सिबल होती है होस्ट के लिए। होस्ट मतलब मशीन वो नहीं, होस्ट मतलब वेबसाइट के लिए, ठीक है, जहाँ पे ब्राउज़र, जहाँ पे काम कर रहा हो, ब्राउज़र का काम हो रहा हो, ठीक है, समझ रहे हो। अभी बस, अभी समझो, बस सुनते रहो, बाकी चीज़ें मैं समझाऊंगा पूरा, ठीक है। और जो नेटवर्क से लेके फिजिकल तक, मतलब जो रिमेनिंग तीन हो गए, नेटवर्क, डेटा और फिजिकल लेयर, ये रिस्पॉन्सिबल होती है नेटवर्क के लिए। समझ में ही आ रहा है, नहीं भी आएगा समझाएंगे, ठीक है। फिजिकल लेयर तो भैया हार्डवेयर पे डिपेंड है, डेटा लिंक लेयर डेटा को शेयर करने पे डिपेंड है। ये अभी अभी सीखेंगे सब चीज़, ठीक है, अच्छे से सब सीखेंगे, कोई टेंशन मत लो। जो मैंने बताया बस उतना समझो इसको, ठीक है। नहीं समझ में आया भैया, अभी फिर से अच्छे से डिटेलिंग में समझेंगे। तो पहले मैं डिस्कस करता हूँ जो अपना सेवन्थ नंबर का है उसके ऊपर, ठीक है। तो पहले यार सेवन्थ नंबर के ही डिस्कशन कर लेते हैं, इसको करते हैं। ये सेवन्थ हो गया, ये सिक्स्थ हो गया, फिफ्थ, फोर, थ्री, टू, वन, इस तरीके से। तो फर्स्ट वाला फिजिकल लेयर है, अपन चल रहे हैं सेवन्थ से, application Layer से, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आपको अच्छे से एक्सप्लेन करता हूँ what is application layer and इसकी वर्किंग क्या है। तो जैसे कि यार मैंने आपको बताया ना कि जो आपका application Layer है, ठीक है, ये यहाँ पे देख रहे हो आप application Layer को, शुरू के जो चार हैं वो रिस्पॉन्सिबल है होस्ट के लिए, एंड जो लास्ट के तीन है वो रिस्पॉन्सिबल है नेटवर्क के लिए, ठीक है। मतलब इम्प्लीमेंटेशन लास्ट का तीन जो है मोस्टली डेटा लिंक लेयर और फिजिकल लेयर, इन दोनों का जो इम्प्लीमेंटेशन है वो हार्डवेयर प्लस सॉफ्टवेयर दोनों में है, ठीक है। और जो शुरू के दिख रहे हैं उनका मेनली किस पे है, सॉफ्टवेयर पे है सिर्फ और सिर्फ। समझते हैं, देखो सबसे पहली लेयर कौन सी है भैया, application Layer, ठीक है। सबसे पहली लेयर कौन सी है, application Layer, ठीक। तो अब अपन application Layer समझते हैं। मैंने क्या बताया, शुरू का क्या है, application Layer है, और ये कौन सी लेयर है, लेयर नंबर सेवन, ठीक है, आई OSI model ठीक, OSI stand for open system interconnection model, ठीक है। इसका जो सेवन्थ लेयर है which is application layer, एकदम दिमाग में बैठ जाएगा। मैंने क्या बोला, ये इम्प्लीमेंटेशन किस पे है, इसकी इम्प्लीमेंटेशन सिर्फ और सिर्फ सॉफ्टवेयर्स के ऊपर है। मतलब देखो यार, आप कुछ भी एप्लीकेशन चला रहे हो अपने सिस्टम में, होस्ट मशीन में या फिर server मशीन में, समझते हैं पहले होस्ट मशीन में अपन क्या-क्या चला सकते हैं। ब्राउज़र है ना, ब्राउज़र चला सकते हैं, है ना, गूगल क्रोम, मोजिला फायरफॉक्स, बहुत सारे internet एक्सप्लोरर, ये सब क्या है, ब्राउज़र हैं। अपन ईमेल चला सकते हैं, ठीक है, अपन रिमोट डेस्कटॉप चला सकते हैं। रिमोट डेस्कटॉप क्या होता है भैया? रिमोट डेस्कटॉप मतलब कि आप यहाँ बैठे हो और दूसरे सिस्टम का एक्सेस ले सकते हो, ठीक है। एक सिस्टम है दिल्ली में, ठीक है, दूसरा सिस्टम है भैया मध्य प्रदेश में, इंदौर में, ठीक है। यहाँ बैठा दिल्ली का बंदा, यहाँ बैठा इंदौर का बंदा। तो यार अलग-अलग ऑपरेटिंग सिस्टम के पास अलग-अलग रिमोट एप्लीकेशंस होते हैं, ठीक है। तो दिल्ली वाला बंदा अगर स्मार्ट बंदा है और इंदौर वाले के बंदे के सिस्टम में कुछ करना चाह रहा है, ठीक है, या इंदौर वाले बंदे ने इसको एक्सेस दिया है कि भाई मेरे सिस्टम में आ और ये सारी चीज़ें चेंजेस कर ले, तो यार वो यहाँ से जाके ये सारी चेंजेस कर सकता है। सभी ने यूज़ किया होगा टीम व्यूअर नामक एक एप्लीकेशन या फिर एनी डेस्क। तो जिस तरीके से इनकी वर्किंग होती है ना, तो ये वर्किंग रिमोट, रिमोट डेस्कटॉप की भी वर्किंग की तरह ही होती है। तो अपन ने एप्लीकेशन में क्या क्या पढ़ लिया भाई, ब्राउज़र हो गया, ईमेल हो गया या रिमोट डेस्कटॉप हो गया, ठीक है। विंडो में एक free, free, free remote desktop है, क्या है वो, रिमोट डेस्कटॉप करके आता है, है ना, एक प्रोग्राम है रिमोट डेस्कटॉप प्रोग्राम, विंडोज़ के अंदर आता है। और यूनिक्स के अंदर आता है टेलनेट, यूनिक्स और लिनक्स के अंदर आता है टेलनेट, ठीक है। ये क्या करता है, रिमोटली एक्सेस कर लेता है एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम में वाया internet, ठीक है। तो ये भी क्या एक तरीके का एप्लीकेशन है। तो ब्राउज़र, ब्राउज़र हेल्प करता है कि भैया किस चीज़ की हेल्प करता है, कौन से प्रोटोकॉल्स यूज़ करता है ब्राउज़र, एच टी टी पी, ठीक है, क्योंकि अपन आप, आप कुछ भी सर्च कर रहे हो ब्राउज़र के अंदर तो या तो एच टी टी पी या एच टी टी पी एस की हेल्प से ही सर्च होता है, ठीक है। आप ये सारे क्या हैं, ये प्रोटोकॉल्स हैं। कौन से प्रोटोकॉल यूज़ होते हैं, कोई भी ब्राउज़र में आप कुछ भी चीज़ सर्च कर रहे हो तो आपका एच टी टी पी प्रोटोकॉल या H T T P S protocol use होने वाला है, या फिर F T P protocol, file transfer protocol use होता है ब्राउज़र के अंदर। तो ये दो चीज़ें ज़्यादा यूज़ होती हैं, एक है ना hyper text transfer protocol with secure भी कहीं कहीं यूज़ होता है, साथ में फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल यूज़ होता है। तो ये ब्राउज़र एप्लीकेशन के अंदर यूज़ हो सकता है, ठीक है। फिर अगर ईमेल की बात करते हैं तो simple mail transfer protocol S M T P है ना, तो ये वहाँ पे ईमेल या फिर ईमेल जीमेल जो भी कहते हो आप, उसमें ये यूज़ हो जाता है। ओके, तो इस तरीके के प्रोटोकॉल्स यार यूज़ होते हैं। प्रोटोकॉल्स मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ। तो यार application Layer की अगर मैं बात करूँ तो application Layer इस एक सॉफ्टवेयर इम्प्लीमेंटेशन लेयर है, जिसके अंदर यार अपन पूरा डिस्कशन करेंगे यार अच्छे से किस चीज़ के बारे में, पूरा सॉफ्टवेयर के बारे में, ठीक है। ओके, तो यार मेरे ख्याल से इतना तो आपको क्लियर ही हो गया होगा। ओके, ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट, अ, लेयर कह सकते हो आप। इसके अंदर अपन जो भी चीज़ें हैं, ठीक है, अ, वो क्या हो रही हैं भैया, वो सर्व हो रही हैं with the help of protocols. Okay, तो ये सारी चीज़ें हैंडल करता है, ठीक। तो application Layer is एक बहुत ही प्यारा स्टेटमेंट है, ध्यान से सुनो। Application layer is not an application, application layer एक एप्लीकेशन नहीं है, बिल्कुल सत्य वचन है, ठीक है। क्या बोल रहा हूँ मैं, application layer is not an application but it perform the application layer functions, ठीक है। Application Layer फंक्शंस को परफॉर्म करता है। Application layer is not an application but it performs application layer functions. कौन कौन सी application Layer फंक्शन भाई अभी बताया ना यार, ब्राउज़र है, किसकी हेल्प से करेगा, फाइल ट्रांसफ़र कर सकता है, H T T P S protocol sir कर सकता है, ईमेल हो गया, ईमेल क्या कर सकता है भैया, email simple mail transfer protocol S M T P use कर सकता है। इस तरीके से ये सब क्या है, application Layer फंक्शन ही तो है यार, ये सब चीज़ें तो है, ठीक है। तो क्या बोला मैंने, एक स्टेटमेंट बहुत ही प्यारा स्टेटमेंट है, ट्रू फॉल्स वाला स्टेटमेंट है। An application layer is not an application. Application layer जो है तुम्हारी, वो एक application Layer जो है वो एक एप्लीकेशन नहीं है, ठीक है। Application Layer ब्राउज़र नहीं है। देखो बताते हैं एप्लीकेशंस क्या होता है, जो कि आप अपने सिस्टम में यूज़ कर सकते हो, ठीक है, डाउनलोड करते हो कुछ कुछ चीज़ें, तो वो सब क्या कहलाते हैं, एप्लीकेशंस ही तो कहलाते हैं, ऐप्स ही तो कहलाते हैं, ठीक है। Application layer is not your apps या फिर एप्लीकेशन, वो एक एप्लीकेशन नहीं है। Application Layer अलग होती है यार, लेयर समझते हो ना यार, लेयर एक ऐप नहीं है, बट ये जो है परफॉर्म करती है एप्लीकेशंस फंक्शंस को। एप्लीकेशन फंक्शंस कौन कौन से, ब्राउज़र्स, ठीक है, जो फाइल ट्रांसफ़र कर रहा है या एच टी टी पी को कर रहा है, रिक्वेस्ट रिस्पॉन्स कर रहा है, ठीक है, या फिर ईमेल, सिंपल मेल ट्रांसफ़र हो रहा है, ठीक है, तो ये सारे प्रोटोकॉल्स यूज़ हो रहे हैं। I think application layer confirmly सभी को समझ में आ गया है। ओके, अगर कोई आपसे पूछता है Application Layer क्या है तो आप बता सकते हो। कोई आपसे पूछता है इसकी फंक्शंस क्या है तो आप I think बता सकते हो। फाइल ट्रांसफ़र करना इसका फंक्शन है, ठीक है, मेल को सर्विस करना, मेल किसी को फॉरवर्ड करना, ठीक है, या मेल को स्टोर करना, ये एक तरीके का इसका फंक्शन हो गया Application Layer का, ठीक है। ओके, तो ये सारी चीज़ें आपको बतानी पड़ जाएंगी। और कौन-कौन से प्रोटोकॉल मोस्टली यूज़ हो सकते हैं Application Layer के अंदर, तो ये भी आप लिख सकते हो कि भैया यहाँ पे H T T P protocol, H T T P S हो सकता है, फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल हो सकता है, साथ में भाई कौन-कौन से एस एम टी पी जो कि सिंपल मेलिंग ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल हो गई। तो ये डिफरेंट टाइप्स ऑफ प्रोटोकॉल्स आप यार Application Layer के अंदर यूज़ कर सकते हो, ठीक है। प्रोटोकॉल्स क्या होता है, सेट्स ऑफ रूल हो सकता है। ओके, कैसे कैसे हमें नहीं पता, देखो मैं बता देता हूँ, एक server है, दूसरा receiver है। तो यार server सेंड कर रहा है डेटा, ठीक है, और receiver इधर से कलेक्ट कर रहा है। अब इन दोनों के बीच में अगर इंट्रैक्शन हुआ, कौन से प्रोटोकॉल की हेल्प से होगा? एप्लीकेशन प्रोटोकॉल की हेल्प से होगा। इन दोनों में होगा तो प्रेजेंटेशन प्रोटोकॉल, इन दोनों में होगा सेशन प्रोटोकॉल, ट्रांसफर प्रोटोकॉल। तो इस तरीके से यार सारे प्रोटोकॉल्स वर्क करते हैं, ठीक है। तो प्रोटोकॉल्स क्या होगा? सेट ऑफ रूल्स होगा, ठीक है। मैं हिंदी बोल रहा हूँ, आपको हिंदी समझ में तभी आएगी जब मैं हिंदी के प्रोटोकॉल्स फॉलो करूँगा, ठीक है, ओके। तो ये वही सेंस में आप इसको ले सकते हो। तो प्रोटोकॉल्स के बारे में मैंने डिटेलिंग में ऑलरेडी बता दिया है। I think आपको अब जो सेवन्थ नंबर का जो लेयर था application Layer, वो कन्फर्मली पूरा क्लियर हो गया होगा। इसके अंदर मैंने बताया कि application Layer होता क्या है। एक बहुत ही प्यारा क्वेश्चन डिस्कस किया जो स्टेटमेंट वाइज हो सकता है, true false. Application layer is not an application, application नहीं है, बट ये एप्लीकेशन फंक्शंस को सपोर्ट करता है या परफॉर्म करता है। कौन कौन से एप्लीकेशन परफॉर्म फंक्शंस हैं भैया, ये क्या क्या है बताओ। ईमेल सपोर्ट मतलब ईमेल वगैरह ये सब, ठीक है। और कौन कौन से प्रोटोकॉल्स को यूज़ करता है? एच टी टी पी कर सकता है, एच टी टी पी एस कर सकता है, फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल कर सकता है, एस एम टी पी कर सकता है। तो डिफरेंट टाइप ऑफ प्रोटोकॉल्स को भैया यूज़ करता है ये application Layer. और किस पे इम्प्लीमेंटेड है? सॉफ्टवेयर पे। यार एप्लीकेशन ऐप किस पे इम्प्लीमेंट होता है? सॉफ्टवेयर पे ही होता है ना। क्या आपने देखा है सी पी यू एक ऐप है, सुना है ये? नहीं। कीबोर्ड एक ऐप है, सुना है क्या? नहीं। तो ये सब क्या है? हार्डवेयर है यार। ये ये सब क्या है? हार्डवेयर। कीबोर्ड एक हार्डवेयर हो गया, माउस एक हार्डवेयर हो गया। तो माउस के अंदर आपने कोई एप्लीकेशन सुनी है कि माउस के अंदर मैं ये वाले गेम खेलता हूँ? नहीं, नहीं सुनी ना यार। बट आपने ये सुना है कि विंडो टेन में हम भैया जी टी ए चला सकते हैं, विंडो इलेवन अपडेटेड हो गई है, इसके अंदर अपन मूवीज़ देख सकते हैं। मतलब विंडोज़ के अंदर अपन क्या सर कर सकते हैं भैया, सारी एप्लीकेशंस इंप्लीमेंट कर सकते हैं। तो कहने के बाद यही कि भैया application Layer जो है वो इम्प्लीमेंटेड है सॉफ्टवेयर्स के ऊपर, नॉट हार्डवेयर. इतना तो क्लियर है ना, इतना तो क्लियर है ना। हर एक चीज़ बताऊंगा भाई, हर एक चीज़, ठीक है। तो आज की वीडियो के अंदर अपन ने application Layer को अच्छे से डिस्कस किया। ये कौन से लेयर है? लेयर नंबर सेवन, ठीक है। अपन उल्टे से चल रहे हैं, फर्स्ट लेयर से नहीं चल रहे हैं। ध्यान से देखो यहाँ पे, यहाँ पे ध्यान से देखो, this is your first layer, this is your second, third, fourth, fifth, six, seventh. Seventh अपन ने पढ़ ली है, ठीक है। अपन चल रहे हैं ऐसे ऐसे डाउनफॉल में चलेंगे, पहले एप्लीकेशन चलेंगे। क्यों चल रहे हैं अपन ऐसा? क्योंकि आपको अगली वीडियो के अंदर पता चलेगा जब अपन presentation Layer समझेंगे, ठीक है। अभी थोड़ी देर बाद समझेंगे, अच्छे से समझेंगे, क्योंकि देखो आप ये दो तीन लेयर समझ लोगे, आपको ऑलरेडी समझ में आने लगेगा कि फ्लो इसका डाउनफॉल वाला क्यों यूज़ किया भैया ने, True Engineer के भैया ने इनको ऐसे नीचे वाली तरफ का क्यों यूज़ किया, ऑटोमेटिक समझ में आएगा। ओके, तो फिलहाल मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। I think so सभी बंदों को application Layer समझ में आ गई होगी। Application layer is not an application, ये भी समझ में आ गया होगा क्या होता है ये, और क्यों इम्प्लीमेंटेड है सॉफ्टवेयर में, क्यों नहीं इम्प्लीमेंटेड हार्डवेयर में, वो समझ में आ गया होगा। कौन कौन से प्रोटोकॉल्स यूज़ करता है, कौन कौन सी चीज़ें यूज़ करता है ये, ठीक है, तो वो भी क्लियर हो गई होगी। फिलहाल मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, बाय।